दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल Kosi Study पर। दोस्तों Magadh university बोध गया का मेरिट लिस्ट अपलोड किया गया है, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट के साथ समस्या ये आ रही है कि यूज़र आईडी और पासवर्ड में क्या डालें। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो ईमेल आईडी और पासवर्ड के साथ लॉगिन कर भी जाते हैं, तो उसके साथ समस्या आ रही है कि click here to select college का ऑप्शन क्या है। तो दोस्तों पूरी बात करेंगे कि आखिर क्या-क्या समस्या आ रही है, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो दोस्तों इसके लिए आपको आ जाना है फास्ट जॉब सर्च के ऑफिशियल वेबसाइट पर। नीचे आइए, न्यू अपडेट्स में देख सकते हैं Magadh university under graduation merit list, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर देख सकते हैं 25 जुलाई से लेकर के 30 जुलाई तक एडमिशन की प्रक्रिया चलेगी। तो अभी टाइम है दो दिन तीन दिन। तो यहाँ पर जो है आपको सबसे पहले हम बता देना चाहते हैं कि यूज़र आईडी और पासवर्ड क्या डालना है। तो यहाँ पर आपको सिंपली मेरिट लिस्ट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक here पर डाउनलोड के लिए हम लगाते हैं, चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपका ये नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा। यहाँ पर हम आपको बताना चाहते हैं कि फर्स्ट लाइन पढ़िए ध्यान से, नामांकन के लिए मेधा सूची इस वेबसाइट पर जारी कर दी गई है, जिसे विश्वविद्यालय द्वारा कराए गए जिसे विश्वविद्यालय द्वारा प्राप्त कराए गए यूजर आईडी और पासवर्ड की सहायता से देखा जा सकता है। यानी कि आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड से नहीं, बल्कि मगध यूनिवर्सिटी के द्वारा यूजर आईडी और पासवर्ड जो है उपलब्ध कराया गया है, उसके सहायता से आप जो है मेधा सूची को डाउनलोड कर पाएंगे। तो बात यहाँ पर साफ है, आप अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड के साथ भले ही लॉगिन कर जाते हैं कुछ लोग 20 में से 2 कैंडिडेट, लेकिन हम बताना चाहेंगे कि यूज़र आईडी और पासवर्ड के साथ आपको लॉगिन करना होगा। यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको कहाँ मिलेगा, तो एप्लीकेशन नंबर जो होगा वही आपका यूज़र आईडी हो सकता है। और जैसे कि हम आपको एक फ़ोटो अभी दिखाना चाहते हैं। दोस्तों मेरे सामने किसी यूनिवर्सिटी का एप्लीकेशन जो फॉर्म फिलअप किए हैं वो है, देख सकते हैं आप। यहाँ पर ध्यान से देखिए तो ऊपर में सबसे लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन नंबर, क्या है रजिस्ट्रेशन नंबर, और नीचे में देख सकते हैं ये जो नंबर है इसका कोई यूज नहीं है, लेकिन ऊपर वाला देखिए B one B one nine U ये जो है रजिस्ट्रेशन नंबर है। और हम आपको जो है आगे जो है दिखाते हैं एक और फोटो पर जो रिसिप्ट में मिला है। जब आप ऑनलाइन कर लेते हैं तो देख सकते हैं ये इस तरह से आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड होगा। आपके यूनिवर्सिटी पर बी से शुरू नहीं होकर के कोई किसी और तरह से हो सकता है। तो एप्लीकेशन नंबर यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर और यूज़र आईडी आपका वही होगा।
रजिस्ट्रेशन नंबर को ही यूजर आईडी बोलेंगे और पासवर्ड आपका प्रोवाइड किया जाएगा यूनिवर्सिटी के द्वारा। देख सकते हैं ये जो है लास्ट आपका जो है प्रिंट जो है निकलेगा तो यही निकलेगा। चलते हैं अपने टॉपिक पर फिर से। एक स्टूडेंट ने अपना जो है एप्लीकेशन भेजा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें जो है एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, एप्लीकेशन नंबर ये है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर है और कहीं ना कहीं जो है रजिस्ट्रेशन नंबर होगा या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो निश्चित रूप से यही एप्लीकेशन नंबर आपका यूजर आईडी बनेगा और पासवर्ड आपको प्रोवाइड किया गया होगा। और यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिए तो यहाँ पर देखिए आपका जो है मात्र दो ही पेज जो है रिसिप्ट इसमें है। इसमें और इसका रिसीविंग होगा और पेज हो सकता है इसका प्रिंट नहीं किया गया हो। तो इस तरह से बताना चाहेंगे कि यूज़र आईडी और पासवर्ड आपका जो है यूनिवर्सिटी के द्वारा जो प्रोवाइड किया गया है उसके यूज़र आईडी और पासवर्ड से आप जो है मेधा सूची डाउनलोड कर सकेंगे। 25 से नामांकन प्रारंभ होगा। और साथ में आपको बता दें तो दोस्तों हमने एक यूज़र आईडी और पासवर्ड के रूप में ईमेल आईडी और पासवर्ड का यूज किया है और हम लॉगिन पर क्लिक करके हम आपको दिखाते हैं और यह लॉगिन हो भी जाता है। साइट थोड़ा स्लो चल रहा है, नेटवर्क प्रॉब्लम है मेरे में। ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से आपका पेज खुलेगा। यहाँ पर कुछ ऑप्शन भी दिया गया है और इस सबसे नीचे आइए तो आप देख सकते हैं click here to select college, ये ऑप्शन आ रहा है ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करने पर। लेकिन वास्तव में हमें नहीं लगता है कि आप जो है इससे काम कर पाएंगे। चलिए हम इसे आपको हिंदी में कन्वर्ट करके बता देते हैं। तो फ्रेंड्स हमने वहाँ पर टेक्स्ट को कॉपी किया और गूगल ट्रांसलेटर में डाल दिए। अब यहाँ पर आप पढ़िए, आपके छात्र पोर्टल खाते में आपका स्वागत है। मगध विश्वविद्यालय के यूजर आईडी यूजर कोर्स में प्रवेश करने के लिए चुने गए अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस के माध्यम से सूचित किए गए सभी उम्मीदवार को, यानी चयनित किए गए उम्मीदवार से अनुरोध है। मतलब क्या हुआ कि Magadh university की ओर से यूजर आईडी जो भी था उस पर जो आप मोबाइल नंबर दिए थे उस पर एसएमएस के माध्यम से आपको सूचित किया गया है कि आपका सिलेक्शन हो गया है, यानी कि मेरिट लिस्ट वास्तव में अभी तक अपलोड नहीं हुआ है। तो इसका मतलब एसएमएस के माध्यम से ही सभी को सूचित किया गया है। और जिसको जिसको सूचित किया गया है उसके संबंध में कहा जा रहा है कि आपको अपनी पसंद के केवल एक कॉलेज का चयन करना होगा, आपको खुद चयन करना है। यानी चार ऑप्शन अगर आप दिए हैं या पांच ऑप्शन, तो आपको अपने मनपसंद का कॉलेज आपको खुद से ही चयन करना होगा, जहां आप उस कॉलेज में क्लिक करके एडमिशन लेना पसंद करेंगे, जहां आप प्रवेश लेना चाहते हैं। इसका मतलब साफ है, आपको खुद से कॉलेज का चयन करना होगा जहां आप एडमिशन लेना चाहते हैं। केवल एक कॉलेज को आप सिलेक्ट कीजिए। दूसरा ऑप्शन पढ़िए, कृपया अपने चयनित कॉलेज में दिए गए सूची में से दो सहायक विषय, यानी कि आपको एक ऑनर्स सब्जेक्ट साथ में आपको दो जो है सहायक सब्जेक्ट आपको रखना पड़ेगा, तो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन में कहा गया चयनित कॉलेज में प्रवेश लेना अनिवार्य है। यदि आप एडमिशन नहीं लेते हैं तो इसके लिए जो है कॉलेज जो है जिम्मेवार नहीं होगा और आप दावा नहीं कर सकते हैं। जब आपका एडमिशन ख़त्म हो जाता है तो आप दावा नहीं कर सकते हैं, हम फिर से एडमिशन ले। हो सकता है सेकंड लिस्ट में आपका नाम आए भी या फिर नहीं आए, तो आपका एडमिशन स्पॉट एडमिशन से लास्ट में होगा, तो आप निश्चित रूप से एडमिशन ले ही ले। चौथा में देखिए कि आपको प्रवेश के दौरान क्या-क्या कागजात लगेंगे, तो ये क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा ये भी आप देख ही लीजिए। पहला में देखिए जन्म या फिर मैट्रिकुलेशन का प्रमाण पत्र जो भी है, मैट्रिक की मार्कशीट, इंटर का मार्कशीट, इंटर का मूल और अंतिम प्रमाण पत्र जो भी आपको मिला है सीएलसी के रूप में, माइग्रेशन आप जमा कीजिए, प्रव्रजन प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र आपके पास है, यदि आप ओबीसी से आते हैं, एसटी एससी से आते हैं तो जाति ले लीजिए। इसके बाद जो है अगर जो हैंडीकैप श्रेणी से आते हैं तो वो अपना प्रमाण पत्र ले लें, विकलांग के जो भी हैं वो अपना विकलांग के लिए प्रमाण पत्र ले लें। तो इतना आपको डॉक्यूमेंट्स लगेगा। अब आपको ले चलते हैं फिर से ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों इसका मतलब आप ही समझ ही गए होंगे कि इतना में क्या कहा जा रहा है। अब आप जैसे ही देख सकते हैं यूनिवर्सिटी पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको फिर से ऑप्शन खुलता जाएगा और यहाँ पर हम click here to select college पर क्लिक करते हैं। नेट मेरा थोड़ा स्लो है और यहाँ पर भी आप क्लिक कीजिएगा तो लास्टली आपको यहीं पर जो क्लिक करने पर ऑप्शन खुलता है वही ऑप्शन आपको खुलेगा। चलिए हम इसे धीरे से ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों ओपन होने के बाद आपका कुछ इस तरह से पेज खुलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं, अब कन्फ्यूजन यहाँ पर आता है सेलेक्ट कॉलेज में। तो आपको कॉलेज कब सेलेक्ट करना होगा, एडमिशन के बाद या एडमिशन से पहले, तो ये आप कॉलेज से भी पता लगा सकते हैं। आप अपना थोड़े अपने स्तर से मेहनत कीजिए कि और पता लगाइए कि आपको सबसे पहले कॉलेज में एडमिशन लेना होगा, उसके बाद आप कॉलेज सेलेक्ट करेंगे या फिर एडमिशन से पहले। तो यहाँ पर जो कहा जा रहा है, जब आप इसको हिंदी में करके पढ़िएगा तो इसमें कहा गया है कि यदि आप जो है ये चाहते हैं कि आप जिस कॉलेज में एडमिशन लिए हैं उसके बाद आप किसी अन्य कॉलेज में एडमिशन नहीं ले, ले पाएंगे। आप इसका मतलब ये कहा जा रहा है। तो आप निश्चित रूप से जिसमें एडमिशन लेना चाहते हैं उसका जो है सारा डिटेल आप इसमें भर दीजिए और आपका जो है अगले मेरिट लिस्ट में भी आपका नाम नहीं आएगा। तो आप इसे हिंदी में कन्वर्ट करके आप पढ़ लीजिए और इतना ही कहा गया है। तो अब इसमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि यह जो है कॉलेज जो सेलेक्ट करेंगे हम, तो अभी आप क्लिक कीजिएगा तो यह खुलेगा भी नहीं। तो यहीं पर दिक्कत आ रहा है कि एडमिशन से पहले कॉलेज सेलेक्ट करें या फिर एडमिशन के बाद कॉलेज सेलेक्ट करें। तो आप जो है इतना कॉलेज से ज़रूर आप पता लगा लीजिए। जितना अभी मेरे पास इन्फॉर्मेशन था हम आपको पूरी कोशिश किए बताने का। अभी भी आपके पास कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, तो आप वहां से भी कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। और भी दोस्तों यदि आपके पास जो है मान लीजिए कि यूज़र आईडी पासवर्ड आपका कॉलेज वाला अगर मिलता है तो आप हमें ज़रूर सेंड करें, हम उसको भी लॉगिन करके ट्राई करेंगे कि आखिर क्या-क्या प्रॉब्लम चल रही है। तो आप इसे हिंदी में कन्वर्ट करके एक बार ज़रूर पढ़ लीजिए और इसको समझ लीजिए। आप कॉलेज में खुद से पता करके भी, अभी दो रोज़ एडमिशन में टाइम है, तो इसके बाद हम चाहेंगे कि अगर आपका जो है ऑफ़र लेटर डाउनलोड होता है, एडमिशन ऑफ़र लेटर, बहुत सारे यूनिवर्सिटी में एडमिशन ऑफ़र लेटर डाउनलोड किया जाता है, उसको लेकर के आपको कॉलेज जाना होता है, साथ में डॉक्यूमेंट, तब आपका एडमिशन लिया जाता है। तो यहाँ पर ऑफ़र लेटर डाउनलोड करने का कोई भी ऑप्शन अभी नहीं मिल रहा है। तो आप जैसे कि हम आपको इससे पहले बताएं नोटिफिकेशन में कि यूज़र आईडी और पासवर्ड जिसका जिसका लॉगिन किया हुआ था और उस पर जो नंबर दिया गया था मोबाइल नंबर, तो एसएमएस के सहायता से उस स्टूडेंट को सूचित किया गया है, वो अब अपने हिसाब से कॉलेज का चयन करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। इस तरह से वीडियो पसंद आती है तो दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।